क्या बोलूं, सारे लोग बोल रहे हैं, लेकिन अब आज मुझे आपसे पांच दस मिनट बात करनी है और राजमोहन गांधी जी साथ बैठ के कह रहे हैं तो मेरी और हिम्मत बढ़ गई, क्योंकि आजकल बोलने वाले बहुत हैं। तो सबसे पहले मैं ये कहूंगा, जामिया वालों को मैं मुबारकबाद देता हूं। एक मर्तबा एक खत में गांधी जी ने जमनालाल बजाज को लिखा, जमनालाल बजाज, इस वक्त जामिया को जिंदा रखने से बड़ा देश में कोई काम नहीं। ये वो वक्त था जब जामिया को चलाने के लिए एक एक पैसे की मोहताजगी थी, तो आपने वो कर्ज उतार दिया, जामिया के लोगों ने वो कर्ज उतारा है, आज इस लड़ाई में शामिल हो गए। गांधी जी को, गांधी जी बहुत, उनको कुछ लोग चतुर बनिया भी कहते हैं और हम मानते हैं कि वो बहुत समझदार थे। इसमें एक बात और जोड़ दूं कि राजमोहन गांधी जी ने नॉन वायलेंस का जिक्र किया और सत्याग्रह का जिक्र किया। ये पानी वाले अगर थोड़ी देर के लिए रुक जाए तो फिर मैं, हाँ आप थोड़ा, आप लोग यहां ऐसे बैठे हो जैसे कोई इबादत करता है। सत्याग्रही जो होता है वो इबादत के लिए बैठा होता है। आप यहां इबादत के लिए बैठे हो, लेकिन इबादत करने वाले की कुछ शर्तें होती हैं। ऐसे ही सत्याग्रह के बारे में आपसे किसी दिन बात करेंगे। मैं फिर फिर से वहीं जाता हूं कि गांधी जी ने भी कहा, जमनालाल, इस वक्त जामिया को जिंदा रखने से बड़ा देश में कोई जरूरी काम नहीं है, और जमनालाल अगर तुम कहो तो मैं भीख मांगने के लिए भी तैयार हूं। और कल जो आपने किया है, मैं वो बच्चे को सलाम करता हूं। कल तीस जनवरी को जो आप जो यहां घटना हुई है, उस घटना को आप मामूली मत समझिए। हम चाहते हैं कल जो तीस जनवरी की घटना यहां हुई, आपको मालूम है दिल्ली में गांधी जी आए थे। गांधी जी कलकत्ता से हैदरी बिल्डिंग से आए थे और वो यहां रुक के कलकत्ता जाने वाले थे, वो बंगाल पंजाब जाने वाले थे और पंजाब से पाकिस्तान जाने वाले थे। उन्होंने कहा था, जैसे मैं ये चाहता हूं कि मुसलमान पे कोई आंख नहीं उठे हिंदुस्तान में, ऐसे मैं पाकिस्तान में जाके हिंदुओं के पक्ष में बैठूं।
अगर हिंदू पे कोई आंख उठाएगा तो मैं पाकिस्तान में उससे, उसकी आंख में आंख डाल के उससे कहूंगा कि ये मजहब नहीं है, ये धर्म का काम नहीं है। तो गांधी जी यहाँ आए दिल्ली में, और दिल्ली में जो उन्होंने उनके साथ जो हुआ वो हर किसी के साथ हुआ है। इसीलिए उस वक्त के जो बहुत बड़े चर्च के एक फादर थे, उन्होंने कहा था कि ईसा अलैहिस्सलाम को दोबारा से सूली पे लटका दिया गया। गांधी ने जो कुर्बानी दी, जिसके बाद हिंदुस्तान में नफरत एक बहुत लंबे वक्त के लिए दब गई। कल जो यहाँ घटना हुई, मैं उस पर फिर से सलाम करता हूं, लेकिन एक बात और कहता हूं, हो सकता है कि आप मुझसे मुझे बुरा कह दो। आजकल तो सबके हाथ में व्हाट्सएप है और किसी के हाथ किसी के पास सब्र भी बहुत कम है, तो एकदम लिख देते हैं अरे ये फला है, ये ऐसा है। मैं एक बात आपसे और कहूंगा, अगर गांधी की बात होगी तो पूरी बात होगी, या सरासर मोम हो या संग हो जा। गांधी की बात आधी नहीं होगी। गांधी की बात होगी तो एक मैसेज और जाना चाहिए कि हमने राम भक्त गोपाल को माफ कर दिया। अगर गांधी की बात होगी तो पूरी होगी। और हाँ, जिन्होंने जामिया के नौजवानों ने जिनके खिलाफ रिपोर्ट लिखाई है, मैं उसका समर्थन करता हूं। ये जब जब मजहब की आग लगती है, सबसे ज्यादा नौजवानों के हाथ में तलवारें और बंदूकें देके उनको तबाह किया जाता है। आज जिन्होंने ये नारे लगाए थे, वन सोल्यूशन गन सोल्यूशन, देख लो हिंदुस्तान से लेके और अरब तक, आज।